जन जनाट होने लगी है अंदर से हाथ पेर मैंने काम रहे है बस थोड़ा सा और दो मिनट और दो मिनट और बस हो जाएगा हो जाएगा सो हलो गाईज मैं हूँ आपका दोस्त विकास सेनी और आज हम करने वाले हैं जोलो चिप्स चेलेंज ये जोलो चिप्स मैंने मंगवाई थी फ्लिप कार्ड से और जब डिलिवरी वाले भाईया ये जोलो चिप्स मुझे दे रहे थे तब ही एक मेरा पास का जो दोस्त है उसने मुझे कहा कि भाईया आप हमें तो बोलते हो कि ओनलाइन शोपिंग नहीं करने चाहिए फिर आप क्यों कर रहे हो तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने ये कहा था कि जो चीप्स जो चीज होती है बाजार में अवेलेबल वो आप ओनलाइन परचेस मत कीजिए बाजार में जाईए और वहाँ से सोपिंग कीजिए लेकिन जो लो चीप्स वगेरा जो भी कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे छोटे शहरों में नहीं मिलती वो हमें ओनलाइन परचेस करनी पड़ती है और इसी लिए मैंने ये फ्लिप कार्ट से मंगवाई थी क्योंकि जो लो चीप्स हमारे छोटे शहर में नहीं मिलती तो अभी हम करते हैं जो लो चीप्स का चैलेंज तो सबसे पहले इसकी अन्बॉक्सिंग पहले इसके अंदर ये क्या आया है देखते है ये देखिए आई सर्वाइवड लास्ट चिप चैलेंज आई सर्वाइवड लास्ट चिप चैलेंज हैस्टेग ओके तो इसके अंदर और क्या है अभी इसके अंदर है ये ये मैंने थोड़ा खोल के देख लिया था पहले ही लेकिन अभी जो है वो है ये थोड़ा सा अंदर और है उसे भी निकाल लेता हूँ भाई साब मुझे लगता ये बहुत तीकी है मेरे तो हाद पाउं अभी से काम पर रहे है क्या होगा मुझे नहीं पता ये टोटल है इतना दो है वेफर में दूसरा आत नहीं लगाने वाला दो वेफर इसके अंदर है वेसे तो कम्प्लेट एक ही है लेकिन दो टुकड़े इसके हो चुके है तो अभी मैं इसे खाने वाला हूँ वेसे तो हमारे घर में मतलब सबजी बनाते हैं ना तो भी थोड़ी बहुत मिर्च डालते हैं लेकिन आज ये मेरे इसाब से पूरा मिर्ची का आटा होता है और उसी से बनती है ये जोलोचिप्स तो आज क्या होगा मेरे साथ मुझे नहीं पता लेकिन मैं ये चैलेंज करने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि चैलेंज हमारा ये होगा कि हम ये खाएंगे और पांच मिनट तक ना में पाने पिऊँगा ना दूद वगेरा जो भी कुछ होता है पांच मिनट तक जो होगा देखा जाएगा कमरा वगेरा सबबंद है यहाँ पर कोई आने वाला भी नहीं है मुझे बचाने वाला भी नहीं है तो देखते हैं क्या होता है सो करते हैं start लेते हैं छोटा बड़ा वाला हुआ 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 अ हुआ हुआ अ बाइस आप मुझा इच्किया ने लगिया और अभी तो लगबग एक मिनट का टाइम भी नहीं हुआ है पांच मिनट तक मेरे साथ क्या होगा मुझे बिलकोल भी नहीं पता आसू आ रहे है आई सर्वाइवड मैं सर्वाइवड करूँगा बिलकोल करूँगा पांच मिनट तक जनजनाट होने लगी है अंदर से हाथ पे मेरे काम प्रहे है ये देखिये लग बग दो मिनट का टाइम हो चुका है मेरे रोंग टे घड़े हो चुके है ओ गोड साइद ये मैंने सही ने किया मेरे हाथ पेर बहुत काम प्रहे है बस थोड़ा सावर मुझे चक्कर आ रहे है लगता मैं गड़ जाओंगा ने कि नहीं बस बस तीन मिनट का टाइम हो गया है तीन मिनट हो चुके है दो मिनट ओवर दो मिनट ओवर बस हो जाएगा हो जाएगा मेरा सिर्फ काम प्रहे है मतलब पता नहीं क्या होगा ओके ओके बस बस 20 सेकेंड और बचे हैं हो भाई दूद पीने से थोड़ा बहुत वारा मिला लेकिन यह रस मलाई साइद इसे खाने से थोड़ा बहुत सुकून मुझे मिल जाए रह यार इसे भी मेरे खाने के श्टायर पर मच जाना क्योंकि शादियों में जो खाते हैं न मुबंद करके उस आरफ में मैं अभी बिल्कुल नहीं हूँ कि अ करो इसे खाते हैं बहुत क्योंकि अ बहुत क्यों व्हते हैं क्योंकि क्योंकि झाने कि अवरा व्हते हैं अभी भी मेरे मुझ में जलन हो रही है आई थिंग मुझे थोड़ टाइम हो लगेगा लेकिन ठीक है हमने यह चैलेंज कंप्लीट कर लिया तो उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई तो प्लीज जरूर से एक लाइक जरूर कर देना और सब्सक्राइब वाले बटन को फोर देना क्योंकि सब्सक्राइब वाला बटन जो लाल है इस वाली मिर्ची से ज़्यदा लाल नहीं है प्लीज उसे उस बटन पर क्लिक करना और उस बटन को ग्रे जरूर करते ना तो ये वीडियो में यहीं पर घतम करता हूँ और घर जाके पानी वानी वगेरा फुल पियूँगा भाई पता नहीं कभी यह मेरा जलन ठीक होगा तो अभी की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं थेंक्यू सो मच वीडियो को देखने के लिए और हाँ लाइक और कमेंट जरू करना थेंक्यू सो मच